सो ऑलमोस्ट दो महीना हो चुका है मैंने कोई भी वीडियो अपलोड नहीं किया है, क्योंकि मेरा जो दूसरा चैनल था ना प्रो टिप्स Kannada, उस चैनल को मोनेटाइज करने के लिए मैंने ज़्यादा वीडियोस वहाँ पे अपलोड किया, यहाँ पर कोई भी वीडियो अपलोड नहीं किया, दो महीने हो चुका है। तो आज से आपको वीडियो मिलते रहता। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर देना। इस वीडियो में आपको बताऊँगा सैमसंग जे सेवन का पावर बटन का जंपर आप कहाँ से कहाँ करना है। अगर आप पावर बटन काम नहीं करता है तो पावर बटन चेंज करने के बाद भी पावर बटन काम नहीं कर रहा तो उसका जंपर कहाँ से कहाँ करना है, SCHEMATIC DIAGRAM के थ्रू मैं आपको बताऊंगा। पावर बटन से लाइन कहाँ कहाँ से गया, अगर आप कहाँ कहाँ जंपर किया तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर अपने चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर देना और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना ताकि आपको नया वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहता एंड इस वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
सो दोस्तों देख सकते हैं अभी मैंने Samsung J700F का SCHEMATIC DIAGRAM ओपन कर चुका हूँ। इसमें मैं आपको बताऊंगा पावर बटन का आप सप्लाई कहाँ कहाँ जंपर कर सकते हैं। पावर बटन अगर चेंज करने के बाद भी काम नहीं कर रहा है तो आप जंपर कहाँ कहाँ कर सकते हैं मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसको मैं जूम कर लेता हूँ यहाँ पर थोड़ा, इसको मेरा इसको मैंने थोड़ा जूम करता हूँ। यहाँ पर है पावर बटन, ठीक है। तो टूल थोड़ा स्लो है, मतलब नेट कनेक्शन भी स्लो है और मेरा कंप्यूटर भी स्लो है, तो इसलिए मैं यहाँ पर इसको जूम कर देता हूँ। जूम करने के बाद मैं आपको क्लियर से दिखाऊंगा आप कहाँ कहाँ पर जंपर कर सकते हैं। अगर आपका पावर बटन काम नहीं कर रहा है तो आप जंपर कहाँ कहाँ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको मैंने यहाँ पर कर देता हूँ थोड़ा। ये देख सकते गाइस, अभी मैंने यहाँ पर इसका पावर बटन खोल दिया। यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला है बैटरी कनेक्टर, ये ये वाला है पावर बटन, ठीक है। तो बैटरी कनेक्टर से एक सप्लाई हमारा पावर बटन को आता, पावर बटन से सीधा जाता कंपोनेंट्स के थ्रू हमारा पावर आईसी तक, ठीक है। पावर आईसी से सीधा सीपीयू और M M E M M C, ठीक है। तो अभी हम देख सकते हैं बैटरी वाला कनेक्टर का एक पॉइंट पे मैं क्लिक करता हूँ, बैटरी वाला पॉजिटिव पॉइंट पे मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है। तो क्लिक करने के बाद मैं थोड़ा जूम करते के दिखाता हूँ आपको, शायद आपको नज़र आ रहा होगा दोस्तों। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं एक सप्लाई आया यहाँ पर, मतलब पावर बटन का इस साइड आया, और उसके बाद यहाँ पर भी कंपोनेंट का ऊपर ब्लिंक कर रहा है यहाँ पर, और यहाँ पर भी देख सकते हैं छोटे छोटे कंपोनेंट के ऊपर यहाँ पर पॉजिटिव सप्लाई गया, ठीक है। तो उसके द्वारा हमारा पावर आईसी या सीपीयू ईएमएमसी तक सप्लाई जाएगा, ठीक है। तो अभी ये वाला पावर बटन काम नहीं कर रहा है तो पहले बैटरी कनेक्टर से एक पॉइंट यहाँ पर आता, वो आप चेक करना पहले, ठीक है। बैटरी कनेक्टर का पॉजिटिव पर एक प्रॉप रखना है, मल्टीमीटर का बीप बीप रेंज में सेट करके यहाँ पर एक प्रॉप रखना और यहाँ पर एक प्रॉप रखना, ठीक है। बीप आना चाहिए, अगर बीप आया तो बैटरी कनेक्टर से यहाँ तक सप्लाई ओके है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं इस वाला साइड पे, ठीक है। तो ये तो हमारा तीनों हो गया ग्राउंड, ठीक है। तो यहाँ पर अभी मैं ग्राउंड का ऊपर भी क्लिक करके दिखाता हूँ आपको।
तो गाइस ये देख सकते हैं मैंने ग्राउंड के ऊपर क्लिक किया, जहाँ जहाँ पर ग्राउंड है वहाँ पर पूरा ये ब्लिंक करना स्टार्ट कर दिया। और उसके बाद हमें इस साइड पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो बैटरी कनेक्टर से पावर बटन तक करंट आया, पावर बटन से गया कहाँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया, ब्लिंक ब्लिंक कर रहा है अभी। तो अभी यहाँ पे नहीं शो करेगा आपको, ठीक है, बोर्ड का उस तरफ शो करेगा। तो उसको मैंने आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा नीचे करता हूँ और बोर्ड का उस साइड मतलब नीचे की साइड आपको शो करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक पॉइंट आपको ब्लिंक कर रहा है, इसको मैंने और थोड़ा जूम करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये प्रॉप हमारा जूम कर रहा है। यहाँ पर कैपेसिटर हो सकता है, शायद आप फ़ोन खोलेंगे तो आपको पता चलेगा। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर मैंने आपको नीचे कर देता हूँ थोड़ा, ये देख सकते हैं इस कंपोनेंट के थ्रू हमारा पावर आईसी तक जाता, ठीक है। तो पावर आईसी हम पावर बटन जैसे प्रेस करेंगे, बैटरी का सप्लाई पावर बटन पे आता, power button press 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 करने से कंपोनेंट के थ्रू इस कैपेसिटर पे आता, इस कैपेसिटर से हमारा पावर आईसी तक जाता, पावर आईसी से सीपीयू और ईएमएमसी फ़ोन ऑन कर देता, ठीक है। तो इस तरीके से आप जंपर कर सकते हैं। पावर बटन से सीधा एक जंपर यहाँ पर करो। अगर पहले जंपर करने से पहले आप चेक करो, पावर बटन के इस साइड पे एक लाइन प्रॉप रखो, इस साइड पे एक प्रॉप रखो, बीप आना चाहिए। अगर बीप नहीं आया तो आप यहाँ तक जंपर करो, आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व होगा। अगर बीप नहीं आया तो आप आपका पावर आईसी चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को कर देना लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। और भी बहुत सारे वीडियोस आएंगे इस टॉपिक के ऊपर, आप बने रहिए हमारे चैनल पे, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं हमारे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।